नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Times News और मैं हूँ आपके साथ छवि। महाकाल थाना प्रभारी और कोतवाली थाना प्रभारी की टीम की चाइना डोर की लगातार कार्रवाई सामने आ रही है। पिछले वर्ष उज्जैन में चाइना डोर के कारण एक दिल दहला देने वाली घटना घटित हुई थी, जिसको लेकर प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा मामले को गंभीरता से लेते हुए चाइना डोर बेचने वाले और खरीदने वाले के ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई करने के निर्देश आज महाकाल थाना प्रभारी मुनेंद्र गौतम और कोतवाली थाना नरेंद्र परिहार प्रभारी टीम की एक अच्छी कार्रवाई चाइना डोर बेचने वाले और खरीदने वाले के खिलाफ होती नजर आ रही है। इसके साथ ही ऐसे लोगों के ऊपर विशेष निगरानी उज्जैन पुलिस की दिखाई दे रही है। इनका अवैध निर्माण जमींदोज करने की तैयारी भी उज्जैन पुलिस कर रही है।
सर, महाकाल पुलिस की अच्छी कार्रवाई है, इसके साथ ही कोतवाली के अंतर्गत चाइना डोर के खिलाफ कार्रवाई हुई है, क्या है पूरा मामला?
अभी माननीय कलेक्टर साहब और एसपी साहब ने चाइना डोर को ज़िले में प्रतिबंधित करवाया है। इसके बाद भी कुछ लोगों के द्वारा चाइना डोर का उपयोग पतंग उड़ाने में किया जा रहा है। तो ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने के लिए समस्त ज़िले में, खासकर अनुभाग कोतवाली में सख्त कार्रवाई चल रही है, जिसके तहत आज सुबह कोतवाली क्षेत्र में एक प्रकरण मिला, जिसमें एक पर्सन चाइना डोर के दो गट्टों के साथ में पतंग उड़ाते हुए मिला और उसके तत्काल बाद ही हमारी टीम जो महाकाल थाने में सर्च कर रही थी, उसने भी अपने क्षेत्र से एक पर्सन को लाया है, जिसका नाम राहुल पिता कनीराम बंजारा, जो कि चाइना डोर के गट्टे के साथ पकड़ा गया है, जिसको थाने पर लाया गया है और उस पर आईपीसी की धाराओं के तहत कार्रवाई की जा रही है।
सर, पूरी तरह प्रतिबंध लगे, इसको लेकर उज्जैन पुलिस क्या कार्रवाई कर रही है?
कंटिन्यू सर्चिंग कर रही है। बाकी जैसे दुकान वालों की ऑलरेडी मीटिंग ली जा चुकी है, उनसे वचन पत्र भरवाया जा चुका है। एवरीडे शाम को सभी दुकान वालों का स्टॉक चेक किया जाता है कि किसी के पास चाइना डोर है या नहीं है। इसके अलावा श्रीमान एसपी साहब के निर्देशानुसार अब जो उड़ाने वाले हैं पतंग, उनके घरों पे, उनकी छतों पे जाके देखा जा रहा है कि उनके पास चाइना डोर है या नहीं है, और जिसके पास मिलती है तत्काल ही विधि सम्मत कार्रवाई की जाती है। इवन माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश हैं कि ऐसे लोगों के घर भी तोड़ने की कार्रवाई उज्जैन पुलिस द्वारा की जा रही है।